Welcome back to my channel Sushma's kitchen. मैं हूँ सुषमा। आज मैं आप लोगों के साथ Custard Icecream की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। गर्मी पड़ रही है फ्रेंड्स, तो आइसक्रीम तो सभी के घर में बनते ही हैं। मैंने भी बनाया है, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी शेयर करूँ। Custard Icecream बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक लीटर दूध ले लिया है और इसे गर्म करने के लिए दे दिया है। उससे पहले थोड़ा सा दूध प्लेट में मैंने इस देखिए साइड में निकाल के रख लिया है। इसमें दो table spoon custard powder add करके इसे मिला ले रही हूँ और उधर दूध गर्म हो रही है। कस्टर्ड पाउडर को फ्रेंड्स गर्म दूध में नहीं मिल, मिलाते हैं, गर्म दूध में घुलता भी नहीं है कस्टर्ड पाउडर। मेरे चैनल में कस्टर्ड की रेसिपी है, आप चाहें तो उसे चेकआउट कर सकते हैं। ये देखिए कस्टर्ड पाउडर को दूध में मैंने घोल लिया है और दूध जो गर्म हो रही है इसमें अब इसे मैं ऐड कर दे रही हूँ। और ऐड करने के बाद इसे तुरंत ही मिलाना पड़ता है, नहीं तो लम्स बन जाते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैं इसे मिला भी ले रही हूँ। कंटिन्यू इसे मिलाते रहना पड़ता है, नहीं तो लम्स आ जाते हैं और नीचे तौला में भी दूध लग जाता है। तो आप देख ही सकते हैं कंटिन्यू मिलाते रहने के बाद ये देखिए कस्टर्ड थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। उसके बाद अब मैं इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट चीनी ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो इसमें शुगर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर चीनी ऐड किया है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी Custard Icecream की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जिन्होंने चैनल को पहले से सब्सक्राइब करके रखा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए। तो ये देखिए कस्टर्ड ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो गई है। अब इस स्टेज में इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट मैं चीनी ऐड कर दे रही हूँ। उसके बाद चीनी को भी मिला लेंगे। तो मैंने यहाँ पर चार टेबल स्पून चीनी दिया है। इसे अब मैं मिला ले रही हूँ। मिलाने के बाद थोड़ी देर पाँच मिनट लगभग इसे और पकाएंगे, जिससे क्या होगा कि चीनी कस्टर्ड पाउडर में घुल जाएगी। उसके बाद ये देखिए कस्टर्ड चीनी घुल गई है और कस्टर्ड रेडी हो गई है। इसे देखिए मैंने दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया है और ठंडा करने के लिए साइड में रख दे रही हूँ। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं।
उसके बाद देखिए मैंने एक बॉल ले लिया है और यहाँ पर मैंने एक क्रीम जो मेरे घर में था उसे ले लिया है। आप चाहें तो इसे व्हिप्ड क्रीम ले सकते हैं, व्हिप्ड क्रीम में ही बनता है। मैंने इसे नॉर्मल जो क्रीम घर में था मेरे पास उसी से बना लिया है और इसे देखिए अब मैं ब्लेंड कर दे रही हूँ। अगर ब्लेंडर नहीं है तो आप इसे मिक्सी में भी कर सकते हैं, नहीं तो ग्लास से भी कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे तरीके से क्रीम ब्लेंड हो गई है और इसे अब मैं चेक कर रही हूँ। देखिए ऐसे चेक करने से ऐसे गिर जा रहा है, फिर मुझे लगा कि इसे और थोड़ी देर ब्लेंड करना पड़ेगा और अब इसे देखिए मैं चेक कर रही हूँ तो नहीं गिर रहा है। तो क्रीम रेडी हो गई है। अब इसमें मैं कस्टर्ड को ऐड कर दे रही हूँ और कस्टर्ड ऐड करने के बाद इसे फिर से ब्लेंड करूँगी थोड़ी देर के लिए। ये देखिए इसमें कस्टर्ड देने के बाद, क्रीम में कस्टर्ड देने के बाद इसे अब फिर से मैं ब्लेंड कर दे रही हूँ और ये क्रीम और कस्टर्ड एक दूसरे में जब तक मिल ना जाए तब तक इसे ब्लेंड करता, करते रहना पड़ता है फ्रेंड्स। ये देख ही सकते हैं कितने अच्छे तरीके से मिल गई है। अब इसमें मैं फूड कलर ऐड कर दे रही हूँ थोड़ा सा थोड़ा सा येलोइश भाव लाने के लिए। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फूड कलर ऐड करने के बाद भी मैं इसे मिला ले रही हूँ पाँच मिनट तक। इसे जितना फेंटिएगा ना फ्रेंड्स, आइसक्रीम उतना ही अच्छा बनेगा और मुंह में घुल जाने वाला बनेगा। जैसे जैसे मैं बन, बता रही हूँ उसी हिसाब से आप बनाइएगा तो एकदम परफेक्ट आइसक्रीम बनेगा। ये देखिए ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा गाढ़ा। इसे अब मैं एक बॉल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ और तीन से चार घंटा के लिए डीप फ्रीजर में रख दूँगी। इसका लीड से इसको कवर कर दे रही हूँ। तो मिलते हैं तीन से चार घंटे के बाद। तीन से चार घंटा फ्रिज में, फ्रीजर में रखने के बाद फिर मैंने इसे फेंट लिया है और ये देखिए फिर इसे बॉल में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। और उसके बाद इसमें एल्युमिनियम फॉइल से इसे पहले कवर करेंगे, जिससे क्या होगा इसमें आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल ना जमे। उसके बाद इसके ऊपर से इसका लीड को मैं लगा दे रही हूँ और इसे ओवरनाइट के लिए डीप फ्रीजर में मैंने रख दिया था। ओवरनाइट रखने के बाद ये देखिए मैंने इसे निकाला है फ्रीजर से।
और इसका एल्युमिनियम फॉयल को भी धीरे धीरे मैं निकाल ले रही हूँ, जिससे कि आइसक्रीम में ना पड़े। आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे तरीके से आइसक्रीम जम गई है और थोड़ा सा भी आइस क्रिस्टल इसमें नहीं पड़ा है फ्रेंड्स। और खाने में भी बहुत मज़ेदार बना था, मुंह में एकदम लेने के बाद घुल गया था। तो ये देखिए, चलते हैं आप सर्विंग प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पर देखिए मैंने निकाल लिया है और टूटी फूटी से इसे मैं गार्निश कर दे रही हूँ। और यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी, ड्राई फ्रूट्स से भी आप इसे गार्निश कर सकते हैं। पिस्ता और बादाम का कतरन से मैंने इसे गार्निश कर दिया है। अगर आपके पास टूटी फूटी अवेलेबल ना हो तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, नहीं तो जेली वाला जो टॉफ़ी होता है उसे कट करके आप इसे तो custard ice cream ready to serve. अगर आपको आज की मेरी ये Custard Icecream की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you for watching.